MS word use करने के लिए आपको स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है।
Dosto, बहुत सारे लोग कंप्यूटर तो सीखते हैं, लेकिन उनके पास कंप्यूटर laptop ना होने की वजह से जो भी वो कंप्यूटर में सीखते हैं उसका वो प्रैक्टिस नहीं कर पाते। तो आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको एक ऐसा ट्रिक बताने वाला हूं जिसमें आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन को कंप्यूटर बना सकते हैं और अपने एंड्रॉयड फ़ोन को कंप्यूटर की तरह यूज कर सकते हैं। जिस तरीके से कंप्यूटर में कोई भी काम करने के लिए एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ता है, उसी तरीके से आपको अपने एंड्रॉयड फ़ोन को कंप्यूटर बनाने के बाद जो भी एप्लीकेशन आपको यूज करना है उसे आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। इंस्टॉल करके आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में ही कंप्यूटर की तरह काम कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं आज का टॉपिक है।
किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन को कंप्यूटर में कन्वर्ट करने के लिए आपको एंड्रॉयड फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और यहाँ पे एड्रेस बार में जा करके आपको सर्च करना है रियल विंडो 7 और लास्ट में टाइप करना है लॉन्चर। तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया और इसे आपको सर्च करना है। सर्च करने पर यहाँ पे जो आप पहली वेबसाइट देख रहे हैं इस वाले लिंक पे क्लिक कर देना है। वेबसाइट का नाम है missingtrick.net। तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया। क्लिक करते ही ये वेबसाइट ओपन हो जाएगी। आपको यहाँ पे नीचे आना है। नीचे यहाँ पे दिया हुआ है डाउनलोड विंडो 7 लॉन्चर, इस वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने डाउनलोड का बटन आएगा, इस पर क्लिक कर देना है और नीचे आपको ओके पे क्लिक करना है। ओके पे क्लिक करते ही ये डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद यहाँ पे नीचे दिया होगा ओपन का बटन, इस पर क्लिक कर देना है इसे ओपन करने के लिए। अब आपको इसे अपने एंड्रॉयड फ़ोन में इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल वाले बटन पे क्लिक करके यहाँ पे क्लिक करना है इंस्टॉल एनीवे। आपको यहाँ पे दिखा देगा ऐप इंस्टॉल्ड। अब आपको इसे ओपन करना है। तो मैंने यहाँ पर ओपन वाले बटन पर क्लिक कर दिया। नीचे यहाँ पे दिया हुआ है कंटिन्यू का बटन, इस पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर ओके पे क्लिक करना है। तो ये देखिए दोस्तों, जिस तरीके से कंप्यूटर स्टार्ट होता है उसी तरीके से ये एप्लीकेशन स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पर स्क्रीन पर ये जो आप बॉक्स देख रहे हैं इसे हटाने के लिए इस पर क्लिक करना है, डिलीट मैसेज पे क्लिक कर देना है। अब आपका एंड्रॉयड फ़ोन कंप्यूटर में कन्वर्ट हो चुका है। ये देखिए आप यहाँ पे देख सकते हैं। आपको यूज करना कैसे है तो मैं आपको दिखा देता हूँ। नीचे यहाँ पे दिया हुआ है जैसे टाइम है, मुझे सिर्फ यहाँ पे टाइम दिखाना है तो मैंने इस पर क्लिक किया तो सिर्फ टाइम दिखाई देगा। मैंने दोबारा से टाइम पे क्लिक कर दिया, टाइम के बगल में बैटरी का परसेंटेज है। इसके बाद दिया हुआ है वाईफाई का नेटवर्क है। जब मैं इस पर क्लिक करूंगा, जिस तरीके से कंप्यूटर या laptop में वाईफाई का नेटवर्क दिखाता है यहाँ पे भी आपको वैसा ही दिखाई देगा। इसे क्लोज करने के लिए नीचे दिया हुआ है क्लोज कलेक्शन। वॉल्यूम कम ज़्यादा करने के लिए इस पर क्लिक करना है, आप इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं। ऐसे ही यहाँ पे दिया हुआ है जैसे कैमरा, मैंने कैमरा पे क्लिक कर दिया तो यहाँ पे मेरा कैमरा ओपन हो गया। बैक आने के लिए बैक वाले बटन पे क्लिक कर देना है। ये दिया है प्ले स्टोर, तो यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे बैक आ जाता हूँ। ये दिया हुआ है क्लॉक है, आप यहाँ पे टाइम सेटिंग कर सकते हैं। ये दिया हुआ कैलकुलेटर, इस पर क्लिक करने पर कैलकुलेटर ओपन हो जाएगा। ऐसे ही नीचे दिया है कॉन्टैक्ट, इस पर क्लिक करने पर कॉन्टैक्ट ओपन हो जाएगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ, नीचे यहाँ पे दिया हुआ है स्टार्ट बटन। जब आप इस पर क्लिक करेंगे, इसमें यहाँ पे दिया हुआ है कंप्यूटर, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। ये दिया हुआ है सी ड्राइव और बैक आकर के ये दिया हुआ है डी ड्राइव। आप अपने मोबाइल फ़ोन में जितने भी एप्लीकेशन यूज करते हैं सभी का फोल्डर यहाँ पे दिखा देगा। जिस तरीके से कंप्यूटर में सी ड्राइव के अंदर दिखाता है कि हमने कौन कौन से एप्लीकेशन इंस्टॉल किया हुआ है, वैसे आपको यहाँ पे भी दिखाएगा। ये देखिए, मेरे मोबाइल फ़ोन में बहुत सारे एप्लीकेशन इंस्टॉल्ड है, सभी के नाम से फोल्डर यहाँ पे आपको दिखा रहा है। यहाँ पर मैं बैक आ जाता हूँ। इसे क्लोज करने के लिए ऊपर दिया हुआ है क्लोज का बटन, मैंने इस पर क्लिक कर दिया। अब मान लीजिए आपको MS word में काम करना है तो वो एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं ओपन कर लेता हूँ प्ले स्टोर और यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। ठीक है, जो भी आपको यूज करना है वो एप्लीकेशन आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने सर्च किया, यहाँ पे इंस्टॉल बटन पे क्लिक कर दिया। हमें यहाँ पर सिर्फ इंस्टॉल करना है। MS word का एप्लीकेशन हमने यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया। मैं यहाँ पे बैक आ जाता हूँ। ये देखिए, मैं यहाँ पे दोबारा से बैक आ गया। MS word use करने के लिए आपको स्टार्ट बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पर दिया हुआ है सर्च का बटन, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर लोकल पे क्लिक करके ऊपर आपको सर्च करना है डॉक्स। जब आप सर्च करेंगे तो आपको यहाँ पर आपका एप्लीकेशन दिखा देगा। वर्ड यूज करने के लिए आपको सर्च करना पड़ता है डॉक्स, आपको इस पर क्लिक कर देना है। एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट लेने के लिए आपको यहाँ पे क्लिक करना है अनटाइटल्ड डॉक्यूमेंट, ऊपर टॉप में दिया हुआ है लेफ्ट साइड में, तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया। नीचे दिया हुआ है एडिट का बटन, इस पर क्लिक कर देना है। राइट साइड में टॉप में 3 डॉट पे क्लिक करके ये दिया हुआ है प्रिंट लेआउट, इसे आपको इनेबल कर देना है। अब आपको यहाँ पर जो भी काम करना है आप यहाँ पे कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे टाइप कर दिया मैंने अपने कंप्यूटर सेंटर का नाम महात्मा गांधी ट्रेनिंग सेंटर, तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया। अब मुझे इसे बोल्ड करना है, अंडरलाइन करना है और इसे मुझे पेज के सेंटर में दिखाना है और साइज भी बड़ा करना है। किसी भी एक वर्ड पे क्लिक करके आपको होल्ड करना है और यहाँ पे सिलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाएगा। अब आपको इसे सिलेक्ट कर लेना है। नीचे दिया हुआ है बोल्ड का बटन, तो मैंने बोल्ड कर दिया। अंडरलाइन के लिए अंडरलाइन कर दिया। यहाँ पे दिया हुआ है सेंटर करने का बटन, मैंने इसे सेंटर कर दिया। कलर चेंज करने के लिए यहाँ पर कलर का ऑप्शन है, जैसे मैंने इसे कर दिया ब्लू। ये तो हो गया कलर। और साइज बड़ा करने के लिए ऊपर दिया हुआ है ए सिंबल, इस पर क्लिक करना है। नीचे यहाँ पर सारे ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। स्टाइल चेंज करने के लिए, फॉन्ट चेंज करने के लिए, साइज बड़ा छोटा करने के लिए सारे ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। टेक्स्ट हाईलाइट, क्लियर फॉर्मेटिंग, तो मुझे यहाँ पे करना है साइज इंक्रीज, तो पहले इसे मुझे सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो मैं किसी एक वर्ड पे क्लिक करके और इसे मैं यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये हमारा अनसेलेक्ट हो गया था। और यहाँ पर ए वाले सिंबल पे क्लिक करके नीचे यहाँ पे दिया हुआ है साइज इंक्रीज का ऑप्शन, तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से साइज हम बड़ा छोटा कर सकते हैं। जैसे भी आपको करना है आप यहाँ पे कर सकते हैं। जिस तरीके से हम कंप्यूटर में काम करते हैं हम यहाँ पे काम कर सकते हैं। काम कंप्लीट करने के बाद इसे सेव करने के लिए ऐसे तो ये ऑटोमेटिक सेव हो जाता है, फिर भी ऐसे आपको किसी नाम से सेव करने के लिए यहाँ पे दिया हुआ है अनटाइटल्ड डॉक्यूमेंट, इस पर क्लिक करना है और आपको यहाँ पर जिस नाम से सेव करना है यहाँ पे टाइप करके, जैसे यहाँ पे दे दिया मैंने दीपक और यहाँ पे ओके पे क्लिक कर दिया। काम करके यहाँ पे आपको बैक आ जाना है। यहाँ पे आएगा कंटिन्यू का बटन, इस पर क्लिक कर देना है। आपने MS word में जो भी काम किया है अगर आपको उसे ओपन करना हो तो आपको यहाँ पर स्टार बटन पर क्लिक करके सर्च पे क्लिक करना है और यहाँ पर लोकल पे क्लिक करके आपको दोबारा से MS word को ओपन करना है, यानी कि सर्च करना है, जिसके लिए टाइप करना है डॉक्स और यहाँ पर सर्च पे क्लिक कर देना है। डॉक्स पे क्लिक करके तो जो भी आपकी फाइल है, जो भी आपने काम किया हुआ है आपको यहाँ पे दिखा देगा और जिसे भी ओपन करना है उस पर क्लिक करके आप ओपन कर सकते हैं। एक्चुअल साइज में देखने के लिए लेफ्ट साइड में टॉप में 3 डॉट पे क्लिक करके प्रिंट लेआउट का जो ऑप्शन है इसे आपको इनेबल कर देना है। फिर आप इसे रियल साइज में दे सकते हैं। ये देखिए, ऐसे ही आपको जिस एप्लीकेशन में काम करना है यहाँ पे आप बैक आकर के अपने मोबाइल फ़ोन के कंप्यूटर में जो एप्लीकेशन आपको यूज करना है उसे आपको इंस्टॉल कर लेना है और यहाँ पर स्टार बटन पर क्लिक करके यहाँ पे आपको सर्च करके उस वाले एप्लीकेशन को आप यूज कर सकते हैं। और देखिए दोस्तों, नीचे यहाँ पे दिया हुआ है प्रोग्राम से, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके एंड्रॉइड फोन के अंदर जितने भी एप्लीकेशन इंस्टॉल है आपको यहाँ पे दिखा देगा। ये देखिए, और जिसे भी आपको यूज करना है सिर्फ आपको उस पर क्लिक कर देना है। जैसे मान लीजिए मुझे यहाँ पे यूज करना है व्हाट्सअप पे, तो मैंने व्हाट्सअप पे क्लिक कर दिया तो यहाँ पे मेरा व्हाट्सअप ओपन हो गया। ऐसे ही आपको जिस एप्लीकेशन को यूज करना है आसानी से आप अपने एंड्रॉइड फोन को कंप्यूटर में कन्वर्ट करके यूज कर सकते हैं, जैसे हम किसी भी एक डेस्कटॉप कंप्यूटर या फिर laptop में करते हैं।
आपने देखा दोस्तों एंड्रॉइड फ़ोन को कंप्यूटर में कन्वर्ट कैसे करते हैं। तो आशा करता हूं दी गई जानकारी आपको समझ में आ गया होगा। तो आज के इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन प्रेस कर दें ताकि मैं आपके लिए और भी नई नई वीडियो जैसे अपलोड करूँ आपको उसकी जानकारी सबसे पहले मिल सके। Thanks.